हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ आपका दोस्ट डॉक्टर शेल गुपता और आज मैं बात करने जा रहा हूं एक बहुत कॉमनली यूज्ड क्रीम बाइलिूमा जो की पिग्मेंटेशन के लिए इस्तेमाल की जाती है इसके बारे में तो पिग्मेंटेशन एक बहुत कॉवन तरह की दवायां यूज करते हैं बहुत सारे लोग इन दवायों को अपने आप से भी यूज करते हैं कि हमिस्ट के बताने पर यूज करते हैं कोई फ्रेंड के बताने पर यूज करते हैं जरूरी नहीं है कि हर व्यक्ति डॉक्टर के पास जाके ही इस दवा को यूज करें तो यदि आप भी ऐसा कुछ कर रहे हैं, तो इस वीडियो को जरूर एंड तक देखिए, हम बात करने जा रहे हैं, बाइलूमा क्रीम से होने वाले फायदे, उसके की इंग्रेडियेंट्स, कैसे इसको इस्तेमाल करना चाहिए, कब लगाना चाहिए, कितने समय तक आप इसको एक आपको इसके फायदे दिखने शुरू होते हैं, क्या पोटेंशल साइड एफेक्स हैं, जो आपको बाईलूमा क्रीम से हो सकते हैं, इन सब चीजों के बारे निचान पीजाए, पिपिविटेशन एक बात कॉमन समस्या है और सेल डिकेशन जैसे मैंने बोला की सही नहीं रहता मैं अपने इस चैनल पर बहुत सारे स्किन केर के वीडियो बनाता रहता हूं यदि आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलेगा तो बाइलूमा क्रीम एक पिग पिगमेंट होता है जो हमारे स्किन पर पाया जाता है क्या इंडिकेशन्स हैं बाइलूमा क्रीम के बाइलूमा क्रीम आप पिए एच में यूज़ कर सकते हैं यानि कि पोस्ट इंफ्लमेंटरी हाइपर पिगमेंटेशन जब किसी भी वजह से ऐसे चोट लगा और उसका काल निशान बन गया तो वो काला निशान या कोई आपको दाना किसी और किसम का कोई प्रॉब्लम हुआ कोई और स्किन डिजीज हुआ एक्जीमा या कुछ ऐसा उसके बाद काला हो गया तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं यह सेफ है खाला कि बार-बार मैं यही बोलूँगा क कि जब भी आप को कोई प्रॉब्लम है आप हमेशा डर्मेटोलोजिस को कंसल्ट करें सेल्फ यूज़ दवाइका ना करें बट इन चीजों में सेफ रहता है इसके बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं फ्रेकल्स पर भी यह थोड़े से लाइट हो जाते हैं जैसे कि आप काफी गोरे लोगों के अंदर छोटे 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 लाइट ब्राउन तिल होते हैं जिनको फ्रेकल्स कहते हैं यह यह लाइट हो सकते हैं बाइलूमा क्रीम से कब आप बाइलूमा क्रीम को लगा सकते हैं आप इसको नाइट टाइम में यूज़ कर सकते हैं जो बेटर रहता है, हाला कि कुछ इंग्रेडियंट्स बाइलूमा क्रीम में ऐसे भी हैं, जो थोड़ा sun protection देते हैं, आप दिन के समय संस्क्रीन का इस्तेवाल करें अच्छे से, यह बहुत जरूरी होता है, जब आप बाइलूमा या इस तरीके की कोई भी क्रीम यूज कर रहे हैं, तो आप इसको सिर्फ रात में लगाएं, कितना अमाउंट में आपको बाइलूमा क्रीम लगाना चाहिए, यदि आप उसे फुल फेस लगा रहे हैं, तो लगबग लगबग आप 25 पैसा कोई जितना उसको लेकर फुल फेस अपलाई कर सकते हैं, आप कोई भी और डी-pigmenting cream या इस तरीके की कोई anti-aging cream या तो आप उसको थोड़ा सा test करें यहां पर कान के पीछे इस जंगे अब थोड़ा सा लगा के देख सकते हैं, अगर आपकी skin उसे टॉलरेट करती है, तो फिर आप उसको फुल फेस अपलाई कर सकते हैं, कुछ इंग्रे नाम के enzyme को inhibit करता है, और melanin production को कम करता है, यह काफी mild component है और काफी सारी deep-pigmenting cream में आपको यह मिल जाएगा, यूजली 2% strength यूज की जाती है, अब कुछ higher strength में भी kozic acid preparations आते हैं, in fact, kozic acid से related कुछ peels भी हैं, जो की की जाती है, pigmentation के लिए, जो हम routine में procedural treatments के तोर पे करते है इसके अलावा, arbutine एक component है, जो की hydroquinone से derive होता है, बट ही hydroquinone की तरह, इसके side effects नहीं देखे जाते हैं, यह काफी relatively safe है, और long term use के लिए recommended है, आप इसे use कर सकते हैं, hydroquinone के साथ जो onchronousers या जो खालापन का problem long term usage में देखा जाता है, वो arbutine के साथ नहीं देखा जाता है, यद आपको थोड़ी allergy रही है, hydroquinone preparation से, तो थोड़ा साबधानी से इसको abuse करें, tocopherol एक और component है, जो की आपका बहुत सारे ingredients, बहुत सारे deep pigmenting creams के अंदर पाया जाता है, यह काफी अच्छा और safe है, यह आपके skin में एक अच्छा antioxidant का का काम करता है, और pigment को reduce करने में भी help करता है Glutathine के content को भी आपके skin में बढ़ाता है, काफी useful रहता है, इसके अलाबा, mulberry extracts, यह भी biluma cream के अंदर पाया जाते हैं, जो mulberry plants से derive होते हैं, और यह काफी rich antioxidant है, और इसका tyrosinase inhibition भी होता है, तो pigment को directly inhibit करता है, इसके अलाबा, liquorice करके एक component रहता है, यह काफी useful है और बहुत सारे deep pigmented creams में use होता है, और मैं ने देखा है कि जिन cream के अंदर deep pigmented creams के अंदर liquorice होता है, उनका effect ज्यादा अच्छा आता है as compared to other creams and it is very very safe, hydro curcumin एक और component है, जिसका की active ingredient tetra hydro curcumin होता है, यह भी काफी rich antioxidant है और tyrosinase को inhibit करता है, तो in all जितने भी हम ingredients देख रहे हैं, बाइयूमा क्रीम में यह सब milder ingredients है, दीरे दीरे effect देंगे, long lasting effect देंगे और deeper pigment पे यह काम नहीं करने वाले हैं, बट यह safe है, आपके skin को damage नहीं करेंगे, और फिर भी आप यह creams जब भी use करें, आप हमेशा एक dermatologist के supervision में ही इन creams का इस्तिवाल करें, अपने आप से इन cream का इस अपसान हो सकते हैं, और इसके संबंदित कोई भी और चानकारी यदि आप चाहते हैं, तो comment section में पूछ सकते हैं, आप दिये लए numbers पे भी हमें contact कर सकते हैं, हमारी एक website है www.satyaskinlaser.com जहां पर आपको बहुत सारे pigmentation से संबंदित सवालों के जवाब देंगे, यदी आपको कोई वीडियो पसंद आये तो आप प्रेस कीजिए लाइक बटन को और शेर कीजिए इसको अपने फ्रेंच के साथ और यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आज ही सब्सक्राइब कीजिए इस तरीके की और information के लिए पैल आइकन दबान आप बिल्कुल मत भूलिएगा आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर फेस्बुक पर ट्विटर पर जिनके की लिंक्स नीचे दिये गए हैं थैंक्यू लाव यॉर्सेल्ट से ब्लेस्ट